खबर jharkhand में महामारी एक्ट के उल्लंघन पर होगी दो साल की सजा या एक लाख रुपए जुर्माना। दोस्तों, बेहद बड़ी खबर आ रही है। jharkhand में कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए jharkhand सरकार बेहद गंभीर होकर सख्त कदम उठाया है। आपको बता दें कि संक्रमण की रफ्तार पकड़ने के बावजूद लोगों की लापरवाही देखने को मिल रही है। इसके तहत सरकार ने jharkhand संक्रामक संक्रामक रोग अध्यादेश 2020 के प्रस्ताव को पेश किया। बुधवार को कैबिनेट की ओर से इस प्रस्ताव पर मंजूरी मिल गई है। आपको बता दें कि अब राज्यपाल का इंतजार है। राज्यपाल की स्वीकृति मिलने के बाद इसे कानूनी तौर पर लागू कर दिया जाएगा। इस प्रस्ताव के तहत अब कोरोना के नियमों का उल्लंघन करना अपराध माना जाएगा। आपको बता दें कि इस प्रस्ताव में मास्क न पहनना, छह फीट की दूरी न रखना और सार्वजनिक स्थानों पर थूकना को शामिल किया गया है। जो भी व्यक्ति इन नियमों के खिलाफ जाता है उसे दो साल जेल की सजा भुगतनी पड़ेगी, साथ ही एक लाख का जुर्माना भी भरना होगा। खबर है jharkhand विधानसभा सचिवालय 23 जुलाई से 27 जुलाई तक सील। दोस्तों, jharkhand में कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे और प्रकोप प्रकोप को देखते हुए मंत्री एवं विधायकों, जनप्रतिनिधियों के इस जानलेवा संक्रमण की चपेट में आने की वजह से jharkhand विधानसभा को 27 जुलाई तक सील कर दिया गया है। आपको बता दें कि विधानसभा सचिवालय सबसे बड़ी पंचायत को बंद करने का फैसला किया गया है ताकि अन्य जन जनप्रतिनिधियों और मंत्रियों में कोरोना वायरस का संक्रमण न फैले। गया है कि jharkhand विधानसभा के कई सदस्यों एवं कर्मचारियों में कोरोना वायरस के संक्रमण की सूचना मिली है। ऐसे में उनके संपर्क में यदि अन्य लोग आएंगे तो उनके भी इस जानलेवा विषाणु से ग्रस्त होने की आशंका बढ़ जाएगी। कोरोना वायरस की इस वैश्विक महामारी के संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए jharkhand विधानसभा सचिवालय को 23 जुलाई से 27 जुलाई तक पूर्णतः सील कर दिया गया है। खबर है jharkhand में फिर से सक्रिय हुआ मानसून, jharkhand में तीन दिनों तक होगी बारिश। जी हाँ, खबर आ रही है दोस्तों, मौसम विभाग द्वारा jharkhand में तीन दिनों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया। आपको बता दें कि विभाग द्वारा बताया गया है कि सभी जिलों में तीन दिनों तक बारिश होगी। इसके साथ ही तापमान में भी गिरावट दर्ज हो सकती है। आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार रांची, लातेहार, पलामू, गुमला, दुमका, जामताड़ा समेत करीब सभी जिलों में बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई है। मौसम विभाग की माने तो 24 जुलाई शुक्रवार को उत्तर पूर्वी जिले देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज के एक दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। आपको बता दें कि लातेहार में पिछले दो दिनों से हो रही बारिश, लगातार बारिश से कई नदियों का जलस्तर बढ़ गया है।
खबर है jharkhand में मैट्रिक के स्टेट टॉपर और इंटर टॉपर को एक लाख और तीन लाख रुपए देगी jharkhand सरकार। कैबिनेट द्वारा 22 जुलाई को लिए गए निर्णय के तहत मैट्रिक की परीक्षा में तीनों ही बोर्ड में अलग अलग प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय स्थान पाने वाले छात्र को क्रमशः एक लाख पचहत्तर हजार और पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। इस तरह से मैट्रिक की परीक्षा के कुल नौ छात्रों को राज्य स्तर पर पुरस्कृत किया जाएगा। इसी तरह इंटर की परीक्षा में साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स के तीनों ही बोर्ड के तीन तीन छात्रों को कुल सत्ताईस छात्रों को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। खबर है केंद्र ने जारी किया अंत्योदय का नया नियम, दिव्यांगों को अब 35 किलो अनाज प्रति परिवार मिलेगा। दोस्तों बड़ी खबर आ रही है, केंद्रीय खाद्य मंत्री रामविलास पासवान ने दिव्यांग व्यक्तियों को राशन योजना का लाभ देने के लिए अंत्योदय अन्न योजना नियमों में फेरबदल किया है। आपको बता दें कि ट्विटर पर ट्वीट के जरिए बताया कि दिव्यांग व्यक्तियों को राशन योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा है। इस संबंध में दिल्ली हाईकोर्ट के निर्देशों को मैंने गंभीरता से लिया है और सभी राज्य सरकारों को आदेश दिया गया है कि सभी दिव्यांगों को अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत सम्मिलित सम्मिलित किया जाए। आपको बता दें कि अन्न अंत्योदय अन्न योजना केंद्र सरकार द्वारा 25 दिसंबर 2000 को खाद्य आपूर्ति और उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय के तहत 10 लाख गरीब परिवारों के लिए शुरू की गई योजना है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य गरीब परिवारों या गरीबी रेखा से नीचे परिवारों को 35 किलो गेहूं और चावल प्रति माह बहुत सस्ती दर पर प्रदान किया जाएगा। खबर है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा 2021 से पहले कोरोना की वैक्सीन बनने की कोई उम्मीद नहीं। दोस्तों WHO ने रूस, चीन, अमेरिका और ब्रिटेन में अलग अलग चरणों में जारी कोरोना वैक्सीन के ट्रायल पर स्थिति स्पष्ट कर दी है। आपको बता दें कि WHO ने साफ कहा है कि अगले साल यानी 2021 से पहले कोरोना वायरस की वैक्सीन बनने की कोई उम्मीद नहीं है। WHO के मुताबिक अगले साल तक वैक्सीन मिलने की उम्मीद है, लेकिन इसके मैन्युफैक्चरिंग और डिस्ट्रीब्यूशन में और भी वक्त लग सकता है। WHO के कार्यकारी निदेशक माइक रियान ने कहा कि कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाने के मामले में शोधकर्ताओं को सही कामयाबी मिल रही, लेकिन साल 2021 के शुरुआती दिनों से पहले इसकी उम्मीद नहीं की जा सकती है। उन्होंने कहा कि यह जरूरी है कि वैक्सीन की सुरक्षा मानकों में कोई कमी नहीं की जाए, भले ही वैक्सीन बनने की गति थोड़ी धीमी हो जाए। खबर है पेंशन और इंश्योरेंस सर्विस देने की तैयारी में व्हाट्सएप जल्द उठा सकता है ये बड़ा कदम। दोस्तों इंस्टेंट मैसेजिंग सर्विस देने वाला व्हाट्सएप अब भारत में अपनी सर्विस विस्तार देने की तैयारी में है। आपको बता दें कि न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक व्हाट्सएप बीमा, माइक्रो फाइनेंस और पेंशन जैसी सर्विस की जल्द ही शुरू करने जाएगी जा रही है।
इसको लेकर पायलट प्रोजेक्ट भी शुरू हो सकता है। आपको बता दें कि फाइनेंशियल प्रोडक्ट तक लोगों की पहुंच आसान बनाने के लिए भारत में बैंकों व वित्तीय संस्थानों जैसे भागीदारों के साथ काम करेगी। कंपनी के भारत प्रमुख अभिजीत बोस ने बुधवार को यह बात कही। उन्होंने कहा कि ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में कहा कि कंपनी फाइनेंशियल प्रोडक्ट वितरण से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए संभावित समाधानों का परीक्षण करने के लिए विभिन्न नई पहलों का भी समर्थन करेगी। खबर है अगले 24 घंटे में बारिश लेगी भयानक रूप, सरकार का हाई अलर्ट जारी। दोस्तों, बारिश से देश भर में कहीं राहत है तो कहीं यही कहर बनकर बरस रही है। आपको बता दें कि कई राज्यों ने लगातार हो रही बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार इस पूरे हफ्ते राजधानी दिल्ली में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। बात करें उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश की, तो यहाँ पर मानसून की काफ़ी ज़्यादा एक्टिव दिखाई दे रहा है, जिसके चलते इन भागों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश के साथ कुछ स्थानों पर ज़बरदस्त बारिश होने की संभावना जताई गई है। आपको बता दें कि बीते 24 घंटों के दौरान देश के मैदानी भागों में भारी बारिश रिकॉर्ड की गई है। खबर है फेसबुक का नया अपडेट, अब कोई दूसरा नहीं पढ़ पढ़ पाएगा आपके फेसबुक मैसेज। दोस्तों, फेसबुक ने मैसेंजर में ऐप लॉक नाम से नया प्राइवेसी फीचर पेश किया है, जो यूजर्स को दूसरों को उनके निजी मैसेज मैसेज तक पहुंचने से रोकने में मदद करेंगे। आपको बता दें कि ऐप लॉक पर्सनल मैसेजेस में सिक्योरिटी और को और पुख्ता करता है। यह वैकल्पिक सुविधा उपयोगकर्ताओं को यह जानने के लिए विश्वास दिलाती है कि यदि किसी मित्र या परिवार के सदस्य के पास आपका फ़ोन है और आप चाहते हैं कि वो भी आपकी पर्सनल चैट न पढ़ सके, इसके लिए ऐप लॉक फीचर काम आएगा। मैसेंजर के प्रोडक्ट मैनेजर के मैनेजमेंट के निदेशक जे सुलिवन ने कहा, मैसेंजर की खासियत उसकी गोपनीयता है, जहां आप खुद उन लोगों के साथ हो सकते हैं जो आपके लिए सबसे ज़्यादा मायने रखते हैं। खबर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, योगा को स्कूलों में नहीं किया, किया जा सकता अनिवार्य। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने एनसीईआरटी और सीबीएसई की कक्षा एक से कक्षा आठ तक की किताबों में योग और हेल्थ एजुकेशन से जुड़े टेक्स्ट बुक मुहैया कराने की मांग करने वाली याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। जस्टिस अशोक भूषण की बेंच ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई सुनवाई के बाद यह आदेश जारी किया। भाजपा नेता और वकील अश्विनी उपाध्याय ने दायर याचिका में मांग की थी कि स्वास्थ्य का अधिकार योग और हेल्थ एजुकेशन दिए बिना संभव नहीं है। याचिका में कोर्ट से मांग की गई थी कि वो केंद्र सरकार को निर्देश दे कि वो राष्ट्रीय योग नीति बनाए। याचिका में एनसीईआरटी और सीबीएसई के कक्षा एक से कक्षा आठ तक की किताबों में योग और हेल्थ एजुकेशन से जुड़े टेक्स्ट बुक मुहैया कराए जाए।
खबर है, सौ ट्रेनें बंद कर सकता है रेलवे, टाइम टेबल में भी बड़ा बदलाव। दोस्तों, इंडियन रेलवे ट्रेनों की टाइमिंग को लेकर बड़ा बदलाव करने जा रहा है। आपको बता दें कि railway zero based time table तैयार कर रहा है, जो अब जल्द ही सामने आ सकता है। हालाँकि कोरोना से उपजे हालात के बाद ही यह लागू होगा। जब तक कोरोना का खौफ बना रहेगा, रेलवे की तरफ से मुसाफिरों की सुविधा के लिए स्पेशल ट्रेनें ही चलाई जाएंगी। आमतौर पर रेलवे का नया टाइम टेबल जुलाई से अग, अगले साल जून तक लागू होता है। फिर मौसम और ट्रेनों की संख्या में हुए बदलाव के साथ नया टाइम टेबल लागू होगा। लेकिन कई बार हालात के मुताबिक टाइम टेबल लागू होने के पीरियड में बदलाव भी होता है। आपको बता दें, सूत्रों के मुताबिक रेलवे के नए टाइम टेबल में कई बदलाव किए जा रहे हैं, जिससे आने वाले कई साल तक रेलवे में बड़ा सुधार देखने को मिलेगा। खबर है, केंद्र सरकार ने बढ़ाई अवधि, अब 31 दिसंबर तक जारी रहेगा वर्क फ्रॉम होम। दोस्तों, देश में कोरोना वायरस के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में आईटी, बीपीओ सेक्टर और अन्य सेवा प्रदाता कंपनियों के कर्मचारियों के लिए राहत भरी खबर है आ रही है। इन सेक्टर के कर्मचारी अब 31 दिसंबर तक वर्क फ्रॉम होम कर सकेंगे। दूरसंचार विभाग ने इसके लिए आदेश जारी कर दिए हैं। आपको बता दें कि दूरसंचार विभाग ने ट्वीट कर कहा, दूरसंचार विभाग ने कोरोना वायरस के कारण व्याप्त चिंता को देखते हुए घर से काम करने की सुविधा के लिए सेवा प्रदाताओं की खातिर नियम और शर्तों में दी गई छूट को 31 दिसंबर 2020 तक के लिए बढ़ा दिया है।